कभी भी JavaScript में जब हम एक क्लास बनाते हैं तो हम लोग कंस्ट्रक्टर का इस्तेमाल करते हैं और जो कंस्ट्रक्टर होता है वो हमेशा इन्वोक होता है जब भी क्लास का कोई ऑब्जेक्ट बनता है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं और देखते हैं किस तरह से आप लोग आर्ग्यूमेंट्स पास करके कंस्ट्रक्टर को अपने ऑब्जेक्ट्स को इनिशियलाइज कर सकते हैं JavaScript के अंदर। Let's get started. तो गाइस मैंने यहाँ पर नई Repl बना ली है कंस्ट्रक्टर के लिए। पिछला एग्जांपल जो कि मैंने आप लोगों को दिखाया था 76 वीडियो में, उसमें हम लोगों ने देखा था एक क्लास को कैसे बनाते हैं और हमने क्लास बनाई भी थी और हमने जो एग्जांपल लिया था उसी की क्लास बनाई थी। हमने रेलवे रिजर्वेशन की बात की थी, हमने कहा था एक फॉर्म बढ़ रहा है और उस फॉर्म के अंदर कुछ फील्ड्स हैं, कुछ प्लेस होल्डर्स हैं और वो आप भर देते हो तो ऑब्जेक्ट बन जाता है और वो फॉर्म जेनेरिक फॉर्म एक क्लास है, ठीक है। इतनी बात हमने हुई थी, सबने समझा, सबको बढ़िया लगा। आगे की कहानी क्या है यार ये तो बताओ। तो मैं आगे की कहानी में क्या कर रहा हूँ कि 76 एग्जाम्पल को पूरा का पूरा छाप रहा हूँ। हाँ भाई छाप रहा हूँ, हाँ भाई छापना बुरा नहीं होता है। देखो कॉपी पेस्ट करना बुरी बात नहीं है, गलत तरीके से गलत चीज़ को, मतलब गलत तरीके से किसी की चीज़ को कॉपी पेस्ट करना गलत है, ठीक है। अपनी चीज़ को देखो मैंने कॉपी पेस्ट किया तो ये स्मार्ट वर्क होता है, ठीक है। तो कॉपी पेस्ट गलत नहीं है, आप किसकी कॉपी कर रहे हो, कहाँ से ला रहे हो, उसको क्या नुकसान दे रहे हो, वो वो सबसे बड़ी चीज़ है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर किसी को नुकसान नहीं दे रहा हूँ, अपना ही कोड कॉपी कर रहा हूँ। तो हमने कहा था कि यार एक फॉर्म हैरी भर रहा है, एक फॉर्म रोहन भर रहा है और हमने दो मेथड्स बनाए। हमने कहा एक रेलवे फॉर्म है और उसमें फिल कर सकते हैं हम, या तो हम उसको कैंसिल कर सकते हैं और सबमिट भी कर सकते हैं। फिल में हमने कहा था कि डिटेल्स को फिल करेंगे। अब एक यूज़ केस आपको दिखाता हूँ। हैरी का फॉर्म हमने क्रिएट किया, हमने मान लो हम फॉर सम रीज़न फिल करना भूल गए, मैं नहीं करता फिल, ठीक है। और मैंने रोहन के भी दोनों फॉर्म्स बना लिए और मैं फिल करना भूल गया, मैंने फिल ही नहीं किए फॉर्म्स और सबमिट कर दिया। तो अगर मैं सबमिट कर देता हूँ बिना फिल किए तो क्या होगा, और कैंसिल भी कर देता हूँ खाली फॉर्म को, तो ये तो कोई सेंस बना नहीं रहा है कि आपने एक रेलवे रिजर्वेशन का फॉर्म भरा और वो आप फिल करना चाह रहे हो। तो देखो ये अजीब सी हरकत करने लग गई हमारी website. Undefined, your form is submitted for train number undefined, ठीक है। और okay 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 करे जा रहा हूँ मैं यहाँ पर, और ये पता नहीं क्यों बार बार चले जा रहा है। आ, तो यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ, दो बार चला, बेसिकली तीन बार चला मैंने, एक बार तो दो बार कैंसिल के लिए चला, तीन बार सबमिट के लिए चला, दो बार कैंसिल के लिए चला, ठीक है। ये तीन बार सबमिट के लिए, एक बार कैंसिल के लिए, ठीक है। तो अब इसका क्या सॉल्यूशन है? देखो ये प्रॉब्लम सॉल्व तो की जा सकती है। आप कुछ ऐसा कर सकते हो, आप, आप कहोगे कि यार मैं यहाँ पे चेक कर लूँगा कि ये अनडिफाइंड तो नहीं है, या फिर एरर हैंडलिंग यूज़ कर लूँगा, बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग पे आएंगी। लेकिन हम यूज़ करते हैं कंस्ट्रक्टर का। हम यार क्लासेस को बना रहे हैं अपनी ज़िंदगियों को आसान बनाने के लिए, मुश्किल करने के लिए थोड़ी ना बना रहे हैं। क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स इसलिए थोड़ी ना आए कि आप लोगों को परेशानी हो सीखने में, या मुझे परेशानी हो आपको सिखाने में, ठीक है। आपकी प्रॉब्लम मेरी प्रॉब्लम यार, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबमिट, कैंसिल, फिल, ये तीन मेथड्स ऐसे के ऐसे ही रहेंगे। हम कहेंगे यार एक यहाँ पर और मेथड आएगा जिसका नाम है कंस्ट्रक्टर। अब मैं अगर यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग करूँगा, मैं यहाँ पर लिख दूँ कंस्ट्रक्टर कॉल्ड, ठीक है। तो ये क्या करेगा देखते हैं इसको। मैंने सेव कर दिया कॉल्ड, अच्छा वो देख लिया, नहीं तो कमेंट आते, कॉल्ड की स्पेलिंग भी नहीं आती, ठीक है। तो रिलोड करूँगा मैं इसको और देखो कंस्ट्रक्टर तीन बार कॉल हुआ। और ये जो हमारा अलर्ट होता है ना वो ब्लॉकिंग होता है, तो जब मैं ओके करूँगा, ओके करूँगा, ओके ओके करता रहूँगा, उसके बाद नीचे का कोड चलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ओके कर रहा हूँ, इसको भी ओके किया मैंने, तीन बार कंस्ट्रक्टर हमारा कॉल हुआ। तो कंस्ट्रक्टर बहुत सिंपल सी चीज़ है, कंस्ट्रक्टर हमेशा कॉल होता है जब भी आप अपने किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हो। अब अगर रेलवे फॉर्म क्लास का कोई भी ऑब्जेक्ट बनेगा, कुछ हो या ना हो, ये ज़रूर चलेगा। इसको चलाएगा कौन? क्या मुझे डॉट कंस्ट्रक्टर लिखना पड़ेगा? नहीं, नहीं लिखना पड़ेगा, यही ब्यूटी है। तो कंस्ट्रक्टर का मतलब वो मेथड जो हमेशा चलता है जब भी ऑब्जेक्ट को बनाया जाता है। सिंपल सी बात है, नोट्स में आ जाओ। The constructor method is called automatically by new, so we can initialize the object there, ठीक है। हम क्या करेंगे कि एक नया ऑब्जेक्ट बना लेंगे और जैसे ही वो नया ऑब्जेक्ट बनेगा, जैसे कि मैंने अगर यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट बनाया new railway form, constructor automatically call हो गया, ठीक है। अगर मान लो मैं कंस्ट्रक्टर में ये काम करना चाहता हूँ, ये जो मैं फिल है, मैं, मैं कहता हूँ यार मैं फिल को ख़त्म करना चाहता हूँ, मुझे, मैंने ये जो काम किया है फिल के अंदर ही, मैं फिल में करना ही नहीं चाहता, मैं करना चाहता हूँ ये काम कहाँ पर, कंस्ट्रक्टर के अंदर, ठीक है। और मैं ये कंसोल डॉट लॉग वाली लाइन भी इसके अंदर ले जाता हूँ और ये फिल हटा देता हूँ। मैंने फिल मेथड जो है ख़त्म ही कर दिया, मैंने कहा यार फिल नहीं चाहिए, हम करेंगे कंस्ट्रक्टर में ही सीधा का सीधा काम। तो मुझे अलग से फॉर्म को फिल करने की ज़रूरत नहीं है, मैं, मैं इसको रिलोड करूँगा तो ये जो कंस्ट्रक्टर है वो हमेशा कॉल होगा। तो यहाँ पर आप देखो मैंने हैरी और ये लिख दिया तो इसके साथ कॉल होगा। अगर मैं इसको ऐसे ही चला दूंगा तब ये दोनों वैल्यूज़ यहाँ पर नहीं मिल पाएंगी। तो मैं एक काम करता हूँ, कंस्ट्रक्टर कॉल्ड करता हूँ और यहाँ पर मैं प्लस करता हूँ गिवन नेम, ठीक है, और ट्रेन नंबर, ठीक है, ये दोनों चीज़ें मैं लिखता हूँ। और एक चीज़ और करूँगा यार, यहाँ पर एक स्पेस भी दे दूँगा, ठीक है। और अभी मैं अगर रीलोड करूँ, और ना मैं ये अलर्ट कॉल थोड़ी सी अनोइंग लग रही है मुझे, मैं इनको हटा के देखो अनडिफाइंड अनडिफाइंड आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो अनडिफाइंड अनडिफाइंड आ जाएगा अगर आपने नहीं पास किया आर्ग्यूमेंट तो। और एरर क्यों नहीं आया, अनडिफाइंड अनडिफाइंड क्यों आया, क्योंकि देखो JavaScript का काम है ब्राउज़र पर रन होना, और JavaScript कोशिश ये करती है आपको एरर ना दे, कोशिश ये करती है JavaScript हमेशा कि आपका कोड चले, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर ये इस तरह की बिहेवियर आप लोग को देखने को मिलता है। तो मैं क्या करूँगा कि ये जो मैं पहले फिल के थ्रू कर रहा था वो अब कंस्ट्रक्टर के थ्रू करूँगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो मैं इसको कट करके यहाँ पर ले आऊँगा और मुझे एक्सप्लिसिटली फिल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं इसको हटा दूँगा, क्रिएट एंड फिल कर दूँगा इसको मैं, क्रिएट एंड फिल, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नो नीड टू, ये करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, हैरी की डिटेल्स जो है इस तरह से फिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये काम मैंने कर दिया। और अब आप लोग देखो यहाँ पर जैसे मैं इसको रीलोड करूँगा तो यहाँ पर देखो हैरी, फिर रोहन, ट्रेन नंबर भी आ गया, रोहन ट्रेन नंबर भी आ गया, ठीक है। तो this form is cancelled for train number this, तो ये चीज़ की जा सकती है। अब अगर आप लोग ये चाहते हो कि एक इंसान की एक ट्रेन बने, वो भी आप कर सकते हो। तो मैं अब आप लोग को दिखाता हूँ कि ये काम कैसे किया जाएगा। तो मैं सबसे पहले तो चाहता हूँ कि ये कोड ऐसे के ऐसे ही रहे, तो मैं एक नई फाइल बनाऊँगा और उसका नाम रखूँगा script two dot J S. Rather मैं एक काम करूँगा, इस पुरानी फाइल का नाम स्क्रिप्ट ओल्ड कर दूँगा ताकि यार आप लोग को कोड मिल, मिला रहे, ठीक है। मैं नहीं चाहता कि ये मैं डिलीट कर दूँ और फिर आप लोग को दिक्कत हो। मैंने स्क्रिप्ट ओल्ड के नाम से ही रख दिया और आप लोग अगर फॉलो कर रहे होगे कोड्स तो आपको पता होगा स्क्रिप्ट ओल्ड में क्या लिखा है और स्क्रिप्ट में क्या लिखा है, ठीक है। और स्क्रिप्ट में अब मैं एक नया पूरा का पूरा तामझाम बना रहा हूँ। नया तामझाम मतलब, मतलब कि एक नई क्लास बनाऊँगा और पूरा ना इसको थोड़ा सा चेंज कर दूँगा, थोड़ा ऑर्गेनाइज कर दूँगा, ठीक है। जैसे कि हमने बात की ना अभी कि मैं इसको ऐसे कर दूँगा। रेलवे फॉर्म मैंने बनाया, मैंने कहा कंस्ट्रक्टर जो क्या करेगा, गिवन नेम और एक ट्रेन नंबर, गिवन नेम और ट्रेन नंबर के साथ एक तो नाम जो है वो सेट कर देगा उस इंसान का जिसने भी फॉर्म भरा है, और इसके बाद ट्रेन नंबर जो है वो आ जाएगी इसकी, ठीक है। फिर इसके बाद उसका एड्रेस आ जाएगा, लेटर से ई डी डी कर देता हूँ, और मेरी मर्ज़ी मैं पूरा एड्रेस भी लिख सकता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन फिर यहाँ भी मुझे एड्रेस लिखना पड़ेगा। और ये सारी डिटेल्स देने के बाद मैं चाहूँगा कि अगर कोई भी इंसान कैंसिल करता है ट्रेन अपनी, तो उसका जो ट्रेन नंबर है वो अनडिफाइंड हो जाए या फिर ट्रेन नंबर ज़ीरो हो जाए, ठीक है। ये हमारा कन्वेंशन है कि अगर कोई भी कैंसिल करता है तो ट्रेन नंबर ज़ीरो हो जाए, और ये हम कन्वेंशन रख सकते हैं। अब ट्रेन नंबर उसका ज़ीरो हो गया क्योंकि कोई भी ट्रेन नहीं है उसको एलोकेटेड, और उसी के साथ साथ नेम उसका नहीं बदलेगा, एड्रेस उसका नहीं बदलेगा, ठीक है। मान लो मैं दिस डॉट टाइम भी कर देता हूँ, यानी कि जो ट्रेन का डिपार्चर टाइम है वो आ जाए यहाँ पर, और वो भी मैं यहाँ पर दे सकता हूँ, ठीक है। तो टाइम आप किस टाइम देखना चाहते हो, या फिर फॉर्म में हम क्योंकि टाइम नहीं भरते इसलिए मैं इसको हटा देता हूँ। मतलब फॉर्म में जो भी फील्ड्स है वो आप इस तरह से लिख सकते हो। अब देखो मान लो कि मैं लिखता हूँ let H is equal to new railway form, और कभी भी ऐसे नहीं लिखना है एच, पूरा लिखो। क्यों लिखोगे पूरा? जब यार कोड बड़ा हो जाएगा ना आपका, तब आपको पता चलेगा कि यार जब आपके पास इस तरह के सत्रह सत्रह वेरिएबल्स होंगे ए बी सी डी के नाम से। मैंने इतने बड़े बड़े कोड बेसिस में काम किया हुआ है कि जेड तक भी वेरिएबल्स खत्म हो जाएगा अगर ए बी सी डी डालना शुरू कर दिया तो। तो इसलिए नाम लिखो कि क्या चीज़ क्या है, ये क्या है, ये एक फॉर्म है। किसका फॉर्म है? हैरी का फॉर्म है, तो इसको हैरी फॉर्म करके लिखो, ठीक है। और इसको बनाया मैंने रेलवे फॉर्म से, और मैं यहाँ पर सारी चीज़ें दूंगा, एक तो नेम दे दूंगा, ठीक है, और मैं कुछ इस तरह से फिल करूँगा हैरी। ट्रेन नंबर में मान लो one three four eight eight, ठीक है। तीसरा आर्ग्यूमेंट क्या ले रहा है मेरा कंस्ट्रक्टर, एड्रेस ले रहा है, तो मैं यहाँ पर अपना एड्रेस लिख देता हूँ। क्या है मेरा एड्रेस? मेरा एड्रेस है, आ, मेरा एड्रेस है one four two zero Pacific Ocean ओशियन बिहार, ठीक है। ये मेरा पिन कोड है double zero triple zero five five five, ठीक है, ये मेरा पिन कोड है, ये मेरा एड्रेस है, ठीक है, ये मैंने लिख दिया यहाँ पर। और मैं क्या करूँगा यहाँ पर, अब ये मेरा फॉर्म बन चुका है, अब मैं इस फॉर्म को सबमिट करूँगा। और मैंने अलग मेथड क्यों बनाया सबमिट का, सबमिट को भी कंस्ट्रक्टर में क्यों नहीं घुसा दिया, क्योंकि मे बी आप इसको एक, इसको प्रीव्यू भी करना चाहें, ठीक है, प्रीव्यू भी करना चाहें, एक मेथड आप बनाना चाहें जिससे कि आप प्रीव्यू करेंगे इसको, तो आप एक प्रीव्यू नाम का जो मेथड है वो आप लगाओगे यहाँ पर, और जब प्रीव्यू करोगे आप तो यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा योर फॉर्म, ये your form is for train number, और यहाँ पर मैं प्लस लगा कर लिख दूंगा एंड योर एड्रेस इज़, और यहाँ पर दिस डॉट एड्रेस, ठीक है, ये कुछ इस तरह से कर देंगे। तो दिस डॉट, ये प्रीव्यू हो गया, ये सबमिट हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। तो कंस्ट्रक्टर, प्रीव्यू, सबमिट, कैंसिल, ठीक है, ये मैंने मेथड्स लिखे। तो अब मैं हैरी फॉर्म डॉट प्रीव्यू करूँगा। अब बाय द वे मैं आपको बता दूँ, इस index dot H T M L में ये script dot J S added है, ठीक है, ये script dot J S added है, इसलिए मैं रिलोड करूँगा तो ये वाली स्क्रिप्ट चलेगी, पुरानी नहीं चलेगी। देखो यहाँ पर मैंने प्रीव्यू किया तो यहाँ पर आ गया Harry your form is for train number one three four double eight and your address is चार सौ बीस Pacific Ocean Ocean Vihar, pin code मेरा, ठीक है, मैं ओके कर दूंगा। तो ये मैंने प्रीव्यू मेथड बना दिया। अब मान लो मैं चाहता हूँ हैरी फॉर्म डॉट, और मान लो मैं मल्टीपल ट्रेन्स को बुक करना चाहता हूँ, तो मैं ट्रेन को एक एरे भी बना सकता हूँ, मतलब स्काई इज़ द लिमिट यार, स्काई इज़ द लिमिट, ठीक है। मैं कुछ ऐसे भी कर सकता हूँ और मैं ऐड ट्रेन मेथड बना सकता हूँ जो कि पुश करेगी इस एरे के अंदर। तो कई काम किए जा सकते हैं, मैं बस ये बता रहा हूँ। फिर अगर मैं सबमिट कर दूंगा तो मेरा ये सबमिट वाला मेथड कॉल हो जाएगा, कैंसिल कर दूंगा तो कैंसिल वाला मेथड कॉल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं अगर हैरी फॉर्म डॉट कैंसिल करके हैरी फॉर्म डॉट प्रीव्यू करूँ दोबारा से, और मैं मैंने क्या कर रहा हूँ, पहले प्रीव्यू कर रहा हूँ, सबमिट कर रहा हूँ, फिर कैंसिल कर रहा हूँ, दोबारा प्रीव्यू कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखो इस तरह से मैं इसको रिलोड किया, ये मेरा फॉर्म आ गया, ठीक है। फिर इसके बाद ये form is submitted for train number this, फिर this form is cancel for train number this, फिर देखो your form is for train number zero and your address is this, क्योंकि मैंने रीसेट किया था। ज़ीरो का मतलब कि मैं अभी कोई एलोकेटेड नहीं है ट्रेन मुझे, तो मैं ओके कर दूंगा यहाँ पर। तो इस तरह से कंस्ट्रक्टर काम करता है। आई होप कि आप लोग समझ गए कंस्ट्रक्टर क्या है और किस तरह से इस्तेमाल करना है JavaScript के अंदर। बहुत सारे इंस एंड आउट्स होते हैं, बहुत सारी एडवांस चीज़ें हैं, और उसके लिए आप एम डी एन डॉक्स पढ़ सकते हो, ठीक है। एम डी एन जो JavaScript के ऑफिशियल डॉक्स हैं मोजिला डॉट ओ आर जी पर, वो आप पढ़ सकते हो, ठीक है।
और जैसे मान लो मैंने कंस्ट्रक्टर लिखा है एम डी एन डॉक्स के बाद, तो मुझे यहाँ पर ये सारी की सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी। अब इसके बारे में मैं पढ़ सकता हूँ, मुझे बेसिक्स पता है, मुझे पता है जब कोई प्रोटोटाइप बोल रहा है तो इसका क्या मतलब है। तो यहाँ से मैं देख सकता हूँ, देखो इन्होंने भी ये सारी बातें बताई हुई हैं, एग्जाम्पल्स हैं, और आप इस तरह से जो है लिख सकते हैं आर्ग्यूमेंट्स, अलग-अलग आर्ग्यूमेंट्स से कंस्ट्रक्टर बना सकते हैं, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। आई होप कि आप लोग समझ गए इस चीज़ को। अब एक बात और है, देखो इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है कि if you don't provide your own constructor then a default constructor will be supplied for you, और वो इस तरह से दिखेगा, एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर, ठीक है। और अगर आपने एक डिराइव्ड क्लास बना रखी है तो उसका कंस्ट्रक्टर कुछ ऐसा दिखेगा। हम लोग पढ़ेंगे सुपर कीवर्ड के बारे में भी, बट मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ कि अगर आप लोग अपनी नॉलेज को और एक्सपेंड करना चाहते हो तो आपको कहाँ जाना है, और उसके बाद वहाँ से भी अगर आप लोग और एक्सपेंड करना चाहते हो तो काम करते रहो, वेबसाइट्स बनाते रहो, और चीज़ें अपडेट होती हैं, नए नए स्पेसिफिकेशंस आएंगे, नई नई चीज़ें आएंगी, आपको कोई बताएगा कि भाई कंस्ट्रक्टर को अब ऐसे भी बनाया जा सकता है। हू नोज़ कि कुछ ऐसा हो जाए कि यार कंस्ट्रक्टर को बनाने के लिए आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, आप मे बी कुछ और कर लो, ठीक है। चेंज होती रहती हैं चीज़ें, लोगों की ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए चेंजेस बहुत ज़रूरी हैं और आते भी रहते हैं, तो उन चेंजेस के साथ भी आपको रहना है, ठीक है। ये सारे जो मैं बता रहा हूँ अभी, ये बेसिक से भी थोड़ा सा ऊपर है, मतलब मैं तो ये कहूँगा ये कोर्स जो मैं बता रहा हूँ इसमें सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं ए टू जेड, ठीक है। तो विद दैट सेड मैं अगले वीडियो में आपको क्लास इनहेरिटेंस के बारे में बताऊंगा कि एक्सटेंड्स कीवर्ड का इस्तेमाल कैसे करना है, और अगर आप किसी भी बेस क्लास से बनाना चाहते हो एक डिराइव्ड क्लास, वो कैसे बनाना है। तो अगले वीडियो में देखेंगे इनहेरिटेंस, एक्सटेंड्स कीवर्ड और कैसे एक क्लास से दूसरी क्लास बनाई जाती है, ठीक है। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video. Playlist को ज़रूर एक्सेस करना and I will see you next time.